नमस्कार मैं हूँ पंकर शुक्ला आप देख रहे हैं राज सत्ता एक्स्प्रेस भारती जिंता पार्टी के वरिस्ट नेतार चर्चाओं में छाये हुए पूर्व केंद्री मंत्री स्वामी चिन्मयानन अंतृता शुक्रवार को अपने मुमुक्षू आश्रम से कि ने उनको अपनी हिरासत में ले लिया जहां से उन्हें पेश किया गया सीजेम कोर्ट में और वहां से उनको 14 दिन की नियाइक हिरासत में यानि की जेल 14 दिन के लिए भेज दिया गया 72 साल के स्वामी चिन्मयानन इस दफ़ा नहीं बच पाएंगे यह हमने जिक्र पिछल सुबूतों का अमबार था जिस तरह के 40-50 वीडियो बताते हैं कि उसमें असाइटी को सौपे हैं और जो उसके तेवर थे जो उसका रुप था उसमें स्वामी चिन्मयानन का बचना वाकई बहुत मुश्किल माना जा रहा था तो हम आज मैं आपको दोनों पहली हों पर बताऊंगा दो जानकारी की एक तो पहला यह कि स्वामी चिन्मयानन पर जो आरोप हैं और जो धाराएं पुलिस ने लगाई है आईपीसी की उनके उपर उससे उनका क्या अधिक्तम हश्र हो सकता है तो और दूसरा यह कि जो आरो शिकंजा है और उसके तीन दोस्तों को पुलिस ने गिरफतार भी करके जेल भेजा है तो मैं इस पूरे दोनों पहली हों पर आपको विस्तार से बताऊं तो सबसे पहले स्वामी चिन्मयानन पर आपको बताएं कि धाराएं आईपीसी की जो लगी है उस पे स्वाविक तोर पर केस दर्ज किया गया है तो सबसे पहले जो धारा 354D है 354D IPC की धारा कहती है कि व्यक्ति किसी महिला का पीछा करता है उसको मतलब मेलफाइड इंटेंशन से उसको अगर फॉलो करता है और अगर पहली बार इसमें दोशी पाया जाता है तो तीन साल तक की सजा इसमें है और अगर व्यक्ति दूसरी बार ऐसी ही वरदात में शामिल होता है तो उसको पाँच साल की सजा और जुरुमाना हो सकता है तो इन्होंने स्वामी चिनमयान अनजैसा की छात्रा कारोप है उसको ट्रैक किया था और उसका नहाते वक्त वीडियो बनाना और एक तरीके से उस धारा है वो 376 IPC है लेकिन 376 IPC चार भागों में विभाजित है A, B, C, D तो चिनमयान पर 376C लगी है और 376C का मतलब होता है जब कोई अधिकारी, सरकारी करमचारी, जेल, रिमांड होम, हिरासत की किसी अनिस्थान, इस्त्रियों या बालकों की संस्था का अधिक्षक या प्रभंधक या अस्पताल का करमचारी होते हुए, ऐसी किसी इस्त्री जो उसकी हिरासत में है, मतलब उसके प्रभाव शेतर में काम करती है, या उसके आधीन है, या उस परिसर में उपस्थित है, जहांका वो सर्वे सर्वा है, उस इस्त्री से अपने साथ शारारिक संबन बनाने के लिए उत्प्रेरित करने के लिए अपनी शक्तियों का दुरुपियोंग अगर कोई व्यक्ति करता है तो उसको 376C के तहट उसके मुकदमदाज होता है और इसमें 5 या 10 साल की कारावास की सजा से दंडित किया सकता है वो व्यक्ति और जुर्माने से भी दंडित किय सकता है इसके लावा धरा 342 लेकिन 346C का एक्स्प्रेशन यहां परज़ा करने चुकि वो छात्रा जिस SM कॉलेज की विद्यार्थी थी वो SM कॉलेज का प्रबंधन आश्रम के पास ही है मैंने कि स्वामी चिन्मयानंद के आधीन ही उनके प्रबंधन में ही वो कॉलेज वहा SM कॉलेज की थी तो उन्होंने अपनी शक्तियों का चुकि वो उस आश्रम और उस कॉलेज के सर्वे सर्वा हैं और इस लिहाज से 376C लगी जो उसके आधीन एक महिला को उन्होंने उत्पिडित किया इसके लावा 342 IPC यह गलत तरीके से प्रतिबंधित करने के लिए दंड यह हलाकि इसमें यह धारा समझोता करने योग है कि अगर इसमें आरोपी और पिडित पक्ष समझोता करना चाहे तो कर सकता है दूसरी जो गंभीर धारा है चौथी वो है धारा 506 IPC की अगर किसी व्यक्ति को आपराधिक धंकी कोई देता है तो किसी एक अवधी के लिए का साल तक बढ़ाया जा सकता है या दोनों हो सकते हैं तो यह उसके सहले तहत है यह जो है पाइद 506 लगती है इस तरह जो धाराएं स्वामी चिनमय आननreibt पर हैं जो अरोप हैं उससे 72 साल के चिनमय अननत पो दस वरष तक ही सजा हो अगर जैल में काटने पड़ सकते हैं और अभी दो खेर इसका ट्राइल होगा ट्राइल कितने समय चलेगा ये देखने वाली बात होगी एक तो ये पक्ष हो गया दूसरा जो पक्ष है वो लड़की और उसके दोस्तों का जैसा कि जनकारी में है कि वो लड़की जब आरोप लगाने के बाद एक सोचल मीडिया पर वीडियो वाइरल करने के बाद वो एकदम से जब गायव हुई थी तो उसको राजिस्थान के दोसा से बरामत किया गया था वहाँ पर वो थी अपने मित्रों के साथ उसमें उसका एक निकट मित्र है संजय तो आज पुलिस ने इन में से तीन को तीन को भी गरफतार किया है ये मामला जब लड़की ने अपने दोस्तों को खास्तों को संजय को जब वीडियो के बारे में बताया था तो स्वामी चिनमें से पांच करोण रुपए फिरौती लेने की भी एक खयाल इनों के दिमाग में आया था अब इसमें लड़की शामिल थी या नहीं थी ये सपस दोस्तों से तकी मामला कम पैसे में निपटाया जा सके और इस दोरान जब वो राइस्थान पहुँचे थे उसे संपर्क करके तो रास्ते में एक वीडियो बनाया गया था जिसमें ये बातचीत जाहिर हुई थी कि ये स्वामी चिन्मेनन से संजे ने और उसके दोस्तों ने मैसेज भेज के पांच करोर रुपए मांगे हैं तो ये एक्स्टॉशन का मामला भी पुलिस ने बना लिया है और उन लड़कों ने इस बात को स्विकार किया है कि हां एक्स्टॉशन की कोशिश हुई थी हलाकि वो बात नहीं जो ऑफ दर रिकॉर्ड बाते हैं ऑफ दर रिकॉर्ड ये हैं कि बात 25 लाग रुपए तक आके ठ दिगड़ गया और चुकी एक्स्टॉशन का जो वीडियो इन लोगों ने बनाया था जो लोग गए थे समझाता के लिए उन्होंने वो वीडियो फेस्बुक पे और बाकी सोचल मीडिया पे उसको डाल दिया और इसके बाद तुरंत ही स्वामी चिनमेनंद का मसाज वाला भी सामने आ गया तो अब इसमें स्वामी चिनमेनंद का आज गिरफतारी हो गई वो जेल चले गए 14 दिन के लिए अब उनका ट्रायल शुरू होगा लेकिन जो आरोप लगाने वाली लड़की है और उसके दोस्त हैं वो भी दिक्कत में उतने ही नजर आते हैं अभी लड़ पहलू है उन्होंने एक तो यह निकाला है कि लड़की की कम से कम 200 वार स्वामी चिनमेनंद से फोन पर बातचीत हो चुकी थी और रही वो लड़के जिनसे जो इसके साथ ही है उनसे लड़की का कॉल रिकॉर्ड चेक किया गया है उनसे 400 दफा उन लड़कों से बात हुई ह जिसमें सरवादिक संजय से बातचीत हुई है इसको पुलिस ने जिसको भी गरफतार किया है जो लड़की का निकट मित्र बताया जाता है तो यह सारी बाते हैं और साथ ही लड़की की मा को वही पर आश्रम के अंदर जो स्कूल है उसमें नौकरी भी दी गई थी तो स्वा आने वाले दिनों में अब SIT क्या क्या को लाज़ा करती है यह बहुत रोचक होगा और फिलहाल SIT ने यह बताया है कि स्वामी चिनमें अनन्ने अपने अपने उपर लगे हुए लगभग सारे आरोब सुईकार कर लिये हैं मान लिया है वह बहुत शरमिंदा है तो कि वह इत करवाना और उसे शलील बाते करवाना करना अधी सबस्विकार कर लिया है और उनने काया कि मैं अपने की यह बहुत शरमिंदा हूँ तो अब इसमें दिनों दिन जो जो खलासे होंगे उससे हम आपको अफ़गत कराते रहेंगे फिलहाल के लिए इतना ही अनसकार